कैसे हैं बच्चे आप लोग? देखिए, हम लोगों ने अपनी जो प्रीवियस दो वीडियोस हैं उनके अंदर हम लोगों ने अपने दो chapter that is life processes and control and coordination उनके Top 10 MCQs को डिस्कस किया है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम देखने वाले हैं next chapter that is how do organisms reproduce. तो यहाँ पे हम top 10 MCQs from this chapter देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? Growing fetus derives nutrition from mother's blood through. जो फीटस ग्रो कर रहा है मदर के वूम के अंदर, अब देखो कोई भी चीज अगर ग्रो करती है तो उसको न्यूट्रिशन चाहिए होगा। आप लोग जब छोटे थे, छोटे से जब आप बड़े हुए हो तो आपको भी न्यूट्रिशन चाहिए ना। तो जो फीटस ग्रो कर रहा है हमारे वूम के अंदर, फीमेल के वूम के अंदर, उसको भी तो चाहिए होगा न्यूट्रिशन। तो कैसे मिलता है उसको न्यूट्रिशन? देखो, जो भी मदर खाना खाती है वही, वहीं से क्या होता है, वहीं से न्यूट्रिशन डिराइव होता है हमारे फीटस के अंदर भी। तो उसके लिए क्या है, उसके लिए एक फिजियोलॉजिकल कनेक्शन होता है between the mother and the foetus. और क्या बोलते हैं उस फिजियोलॉजिकल कनेक्शन को? यस, वेरी ट्रू, प्लेसेंटा। क्या कहते हैं हम उसको? प्लेसेंटा, है ना। तो ये क्या हो गया, एक फिजियोलॉजिकल कनेक्शन हो गया। क्या हो गया, ये एक फिजियोलॉजिकल कनेक्शन हो गया है। जो इनर लाइनिंग होती है हमारे, किसकी इनर लाइनिंग होगी? यूट्रस की, ठीक है। तो जो इनर लाइनिंग है हमारे यूट्रस की और साथ में जो हमारा, uh, you can say कि फीटस है, ठीक है ना, उसके बीच में ये क्या है, एक कनेक्शन है जिसको हम बोल रहे हैं प्लेसेंटा, ठीक है। बाकी ऑप्शन जो हैं, देखिए यूट्रस, यूट्रस के अंदर तो हमारा बेबी रहेगा, है ना, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा, तो ये करेक्ट है यहाँ पे, इनकरेक्ट है सॉरी यहाँ पे, है ना। फिलोपियन ट्यूब क्या है? फिलोपियन ट्यूब के अंदर तो हमारा एग रिलीज होता है, जो एग हमारा ओवरी में बन रहा है वो जब मैच्योर होता है तो वो रिलीज होता है फिलोपियन ट्यूब के अंदर, तो ये भी यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा। सर्विक्स, सर्विक्स क्या है? यूट्रस ओपन होता है एक रीजन में जिसे कहते हैं cervix, which ultimately opens into the vagina, है ना, तो ये भी यहाँ पे आंसर नहीं हो जाएगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not a sexually transmitted disease? देखो ये जो टॉपिक है एसटीडीज वाला, इससे ना डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। क्या डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज क्या होते हैं और उनके एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो एग्जाम्पल्स आपके एनसीईआरटी ने मेंशन किए हैं वो एग्जाम्पल्स तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आप लोगों को वो एग्जाम्पल्स बाय हार्ट होने चाहिए प्रॉपर कि कौन सा एग्जाम्पल क्या है क्या नहीं है, वो सारी की सारी चीजें। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है। इसको शॉर्ट फॉर्म में एसटीडी भी कहते हैं और कई बार इसको एसटीआई भी लिखा जाता है। एसटीआई का मतलब क्या हो गया? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस। तो कंफ्यूज नहीं होना है अगर आपको एसटीडी ना दे करके एसटीआई दे दिया जाए तो। एसटीआई भी क्या है? एसटीआई भी यही बीमारियां हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं पहला ऑप्शन वाट्स। वाट्स क्या है? ये बेटा एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, है ना।
यहाँ पे एक हमें आंसर दिख रहा है काला आजार। काला आजार जो है ये हमने कब पढ़ा है? ये हमने पढ़ा है जब हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात की है। तो इस ये जो बीमारी है हमारी, ये बीमारी सेक्सुअल ट्रांसमिशन के थ्रू स्प्रेड नहीं करती, सेक्सुअल कांटेक्ट के थ्रू ये स्प्रेड नहीं करती है। और इसको कॉज कौन करता है? कॉजेटिव एजेंट क्या है इसका? लेशमेनिया। क्या है इसका causative agent? Leishmania. And the important thing about Leishmania is that कि लेशमेनिया के अंदर जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है वो क्या है? That is the binary fission. ठीक है, ये जो बाइनरी फिजन के थ्रू हमारा ऑर्गेनिज्म जिसका नाम है लेशमेनिया, जो अपनी कॉपी बना रहा है, रिप्रोड्यूस कर रहा है, वो बीमारी कॉज करता है काला आजार। And this disease does not spread through the sexual method और you can say sexual contact. ठीक है, तो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी। बाकी जो भी डिजीज मेंशन की है यहाँ पे, लाइक गोनोरिया मेंशन किया है, साइफिलिस, वाट्स, ये सारे के सारे क्या हैं? All these are the sexually transmitted disease. And sexually transmitted disease वो होते हैं जो बेसिकली एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट होते हैं by the means of sexual contact. ठीक है, तो यहाँ पे ये तीन हमारे एसटीडीज के एग्जाम्पल होंगे, एसटीआईज के एग्जाम्पल होंगे, एंड ये जो है हमारा this is not an example of STD और STI. Now moving to the next question, what is the surgical method of contraception used in human males? ठीक है, अब आपके सामने कुछ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो मेथड है हमारा वो एक सर्जिकल मेथड है मेल्स के अंदर। ठीक है ना, कैसा मेथड है? सर्जिकल मेथड है किसके अंदर? मेल्स के अंदर। चलिए देखते हैं सर्जिकल मेथड क्या क्या ऑप्शन दिए हुए हैं, पहले उनको देख लेते हैं। वेसेक्टोमी दिया है हमें, कॉन्डम्स दिए हैं, ठीक है, ट्यूबेक्टोमी दिया है और दिया है कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स। देखो यहाँ पे जो पिल्स होती हैं हमारी, ये पिल्स बनी होती हैं किससे? ये पिल्स के अंदर होता है hormone that is mainly the progesterone. ठीक है, प्रोजेस्टेरोन होता है और कई बार इसके अंदर कॉम्बिनेशन में प्रोजेस्टेरोन प्लस ईस्ट्रोजन दोनों चीजें होती हैं। तो ये तो दोनों के दोनों हार्मोन हमारे फीमेल्स में हैं, तो ये मेथड तो हमारा फीमेल्स के लिए होता है। ठीक है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा, ये तो वैसे ही आउट हो गया यहाँ से। इसके बाद ट्यूबेक्टोमी, देखो ट्यूब है ना, ट्यूब, ट्यूब जो वर्ड है वो कहाँ से आया है? फिलोपियन ट्यूब से आया है। और फिलोपियन ट्यूब किसके अंदर प्रेजेंट है? फिलोपियन ट्यूब जो है हमारी वो प्रेजेंट होती है फीमेल्स के अंदर। ठीक है, तो फीमेल है, पूछा मेल है यहाँ पे, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे नहीं होगा। कॉन्डम्स, कॉन्डम्स देखो कॉन्डम्स दोनों के लिए अवेलेबल होते हैं, मेल फीमेल दोनों के लिए अवेलेबल होता है। और अगर मैं मेल कॉन्डम्स की बात करूं तो उसमें कुछ सर्जिकल जैसा कुछ भी नहीं है, है ना, तो ये ऑप्शन भी यहां से आउट हो जाएगा। बचा क्या मेरे पास? Vasectomy. Vasectomy, yes the correct answer is vasectomy. कैसे याद कर सकते हैं आप? बेसिकली कौन सा पार्ट है हमारे पास? एक पार्ट होता है that is called as the वास डेफरेंस। और ये जो पार्ट है हमारा, इस पार्ट को कट करके टाई कर दिया जाता है मेल्स के अंदर, and this method is called as the vasectomy, ठीक है ना। और ये एक परमानेंट मेथड है, इसके बाद ऐसा नहीं कर सकते आप कि इसको दोबारा फिर से यू कैन से कि इसको हटाया जा सके, ऐसा नहीं कर सकते। एक बार अगर ये हो गया तो हो गया, कंप्लीटली ब्लॉक हो जाएगा आपका स्पर्म का डिलीवरी, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा हमारा option number A. Now moving to the next question, plants of desired qualities are produced by, जो प्लांट्स है हमारे, ठीक है, उनको मुझे अपनी अपने हिसाब की जो मेरी आ, हमारे हिसाब से, अपने हिसाब से, अपने डिजायर के हिसाब से हमें क्वालिटीज चाहिए उस प्लांट के अंदर, तो हम क्या यूज करते हैं? क्या हम सेक्सुअल मोड पे रिलाई करेंगे? नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते हम सेक्सुअल मोड पे रिलाई? क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर वेरिएशंस बहुत ज्यादा आते हैं, और अगर यहाँ पे वेरिएशंस आ जाते हैं, वेरिएशंस अगर यहाँ पे आ गए तो क्या होगा बेटा? तो ये जो वेरिएशंस होंगे ये हमारी डिजायर्ड क्वालिटी को क्या कर देंगे, डिसरप्ट कर देंगे, है ना। तो इसीलिए सेक्सुअल तो कर नहीं सकते हम, किस पे जाएंगे हम? वेजिटेटिव मेथड पे हम जाएंगे, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन पे हम जाएंगे। और ये जो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है हमारे पास, ये नेचुरल भी हो सकता है एंड ये आर्टिफिशियल भी हो सकता है, दोनों तरीके से हो सकता है ये, नेचुरल भी और आर्टिफिशियल भी। तो यहाँ पे जो आर्टिफिशियल है उसके अंदर हमारे पास तीन मेथड्स होते हैं जो यहाँ पे लिखे भी हुए हैं आपके सामने, कटिंग, ग्राफ्टिंग, लेयरिंग, है ना। तो ये तीनों के तीनों क्या है? ये तीनों के तीनों ही हमारे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के मेथड्स हैं, और ये तीनों ही क्या करते हैं, ये तीनों ही हमें डिजायर्ड क्वालिटीज को प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑल ऑफ दीज, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The multicellular organism that reproduces by budding is, अब जो बडिंग है हमारा वो इनमें से किसके अंदर होता है, ठीक है, किसके अंदर होता है भाई बडिंग? देखो राइजोपस, राइजोपस क्या है? राइजोपस तो एक फंगस है, और फंगस के अंदर जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है मेनली वो क्या होता है आपका? स्पोर फॉर्मेशन, है ना। अगैरिकस, अगैरिकस अगेन क्या है हमारा? फंगस है, तो ये भी फंगस है और ये भी फंगस है। इसको कॉमनली हम बोलते हैं ब्रेड मोल्ड और इसको कहते हैं हम मशरूम, ठीक है। तो ये दोनों तो फंगस है और इसके अंदर स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू बेसिकली ये क्या करते हैं, Reproduce करते हैं, ठीक है। यहाँ पूछा क्या हुआ है आपसे? बडिंग पूछा हुआ है आपसे कि बडिंग किसके अंदर होती है। अब बडिंग जो है हमारी वो हमारे हाइड्रा में भी आपने study की होगी और आपने यीस्ट के अंदर भी पढ़ी होगी, लेकिन अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो उन्होंने पूछा है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, ऐसा कौन सा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर बडिंग होती है। यीस्ट क्या है? यीस्ट तो एक यूनिसेलुलर फंगस है। क्या है यीस्ट? यीस्ट एक यूनिसेलुलर फंगस है, ऑल्दो इसके अंदर दिस बडिंग होती है, बट फिर भी ये यूनिसेलुलर होने की वजह से करेक्ट ऑप्शन नहीं बन पाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? C, that is the hydra. तो करेक्ट चॉइस क्या होगी हमारे यहाँ पे? हाइड्रा। हाइड्रा क्या है? एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर बडिंग होती है, ठीक है। तो ये हमारे पास करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो गया। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं पेपर में। देखो इस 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 तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं यहाँ से ना या तो एग्जामिनर आपको बोलेगा कि आप लोग डायग्राम ड्रॉ करो एक लेबल, या फिर वो क्या करेगा आपको एक डायग्राम देगा एंड ए बी सी ऐसे यहाँ पे हो रखा है, इसी तरीके से आपको आ, लेबल करना होगा डायग्राम को, ठीक है ना। तो यहाँ पे लेबल कर लेते हैं हम। ये क्या है हमारी ए, क्या है ये, what is this, this is called as the ovary. क्या है हमारे पास ये? ओवरी। ओवरी से जुड़ा हुआ क्या है यहाँ पे ये, what is this, this is the fallopian tube, या इसको आप क्या कह सकते हो, ओविडक्ट, ठीक है। वो किसमें खुलती है आके, ये एक bag like inverted pear like structure है, एक पियर की तरह दिखाई दे रहा है हमें, और ये पियर लाइक स्ट्रक्चर क्या है हमारा, this is called as what, uterus, ठीक है। इसके बाद uterus opens into this particular portion that is called as the cervix, and cervix open करता है किसके अंदर, ये जो पार्ट है यहाँ पे ई वाला पोर्शन है, that is called as the vagina, ठीक है। तो ये हमारे पास एबीसी आ गए हमारे यहाँ पे। तो आप अगर देख सकते हैं ए, ए हमारा क्या है, ओवरी। तो ओवरी ए कहाँ पे लिखा हुआ है, इन दोनों ऑप्शंस में लिखा हुआ है, है ना। तो चलिए मतलब सी या डी में से कोई होने वाला है, ये तो ऑब्वियसली एलिमिनेट हो गए हैं। बी क्या है, ओविडक्ट, ओविडक्ट फिलोपियन ट्यूब, ये भी ठीक है हमारा। यूट्रस, यूट्रस ये भी सही है। सर्विक्स और वेजाइना में यहाँ पे इन्होंने गड़बड़ की हुई है, है ना। तो डी क्या है, देखो डी क्या है हमारे पास यहाँ पे, सर्विक्स। तो डी सर्विक्स कहाँ पे है, इस ऑप्शन में दिया हुआ है, एंड ई वेजाइना है। तो करेक्ट चॉइस क्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Asexual reproduction produces offsprings that are. Asexual reproduction जब होती है उसके अंदर कैसे ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होते हैं वो हमें यहाँ पे बताना है। तो देखो जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है हमारी, उनके अंदर जो बच्चे बनते हैं, जो ऑफस्प्रिंग्स बनते हैं, दे आर क्लोन्स। क्या होते हैं वो, क्लोन्स होते हैं वो। और क्लोन हम किसी भी चीज को कब बोलेंगे, जब वो जेनेटिकली सिमिलर होती है और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होती है अपने पेरेंट से और जितने भी बच्चे साथ में प्रोड्यूस हुए हैं उनके साथ में। तो चलिए ऑप्शंस को पढ़ते हैं। Genetically identical to their parents, definitely अगर वो जेनेटिकली आइडेंटिकल है अपने पेरेंट्स से, वो किसके थ्रू हो सकते हैं, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू वो जेनेटिकली आइडेंटिकल हो सकते हैं अपने पेरेंट्स से। और उसके साथ में जो इनके भाई बहन होंगे यानी कि सिबलिंग्स होंगे, उनके साथ भी ये क्या होंगे, जेनेटिकली आइडेंटिकल होंगे। तो दोनों यहाँ पे करेक्ट है। तो देखो ऑप्शन दिया भी हुआ है हमें बोथ ए एंड बी, तो करेक्ट चॉइस क्या हो जाएगी यहाँ पे हमारी, ऑप्शन नंबर सी। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
If there is no formation of egg cell, क्या है, क्या बोल रहा है आपको, एक सिचुएशन दे रहा है ये कि अगर देखो जब ओव्यूल डेवलप कर रहा है उस डेवलपमेंट के टाइम पे अगर आपका एग सेल का फॉर्मेशन ना हो, ठीक है ना, ना हो, then after fertilization which of the following structure will not develop. तो फर्टिलाइजेशन के बाद कौन सा स्ट्रक्चर डेवलप नहीं करेगा? आप लोगों को अच्छे से पता है कि ये जो एग होता है हमारा, कलर चेंज कर लेते हैं, जो एग होता है हमारा वो मेल गैमीट के साथ में फ्यूज करता है और क्या बनाता है, जाइगोट बनाता है, है ना। And this zygote further forms the embryo, ठीक है। इसमें क्या होता है, डिविजन्स होती हैं और क्या बनता है, एम्ब्रियो। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सीड, सीड बनेगा, डेफिनेटली सीड तो बनेगा ही बनेगा ना। देखो फर्टिलाइजेशन हु-, हुआ है, फर्टिलाइजेशन होने के बाद एंडोस्पर्म जो है हमारा उसका फॉर्मेशन भी होगा। क्यों होगा? क्योंकि pollen grain is carrying two male gametes. एक मेल गैमीट फ्यूज करता है एग के साथ में और दूसरा मेल गैमीट फ्यूज करता है पोलार न्यूक्लियाई के साथ में टू फॉर्म दी एंडोस्पर्म, ठीक है ना। और जो हमारा कंप्लीट ओव्यूल है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा किसके अंदर, सीड के अंदर, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन हो गया। एंड ओवरी ट्रांसफॉर्म कर जाएगी किसके अंदर, फ्रूट के अंदर। तो ये जो तीनों चीजें हैं हमारी वो दिखेंगी हमें, क्या नहीं दिखेगा अभी हमने देखा, अगर ये नहीं होगा तो क्या ये प्रोसेस हो पाएगा, नहीं। तो क्या करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे, yes the correct option here is embryo, ठीक है ना। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Okay, the number of chromosomes in parents and offsprings of a particular species, देखो क्या बोला है इसने, क्रोमोसोम है पेरेंट्स और ऑफस्प्रिंग्स के of a particular species remains constant, constant रहते हैं वो क्यों, रीजन क्या है इसके पीछे वो पूछा हुआ है। ये नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है वो पेरेंट्स में और ऑफस्प्रिंग्स में, एक पर्टिकुलर स्पीशीज ह्यूमन ले सकते हो आप यहाँ पे सिंप्लीफाई करने के लिए कि ह्यूमन के अंदर जो पेरेंट है और उनके बच्चे हैं उनके अंदर नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम क्यों रहता है, क्या रीजन है उसके पीछे। चलिए ऑप्शंस को रीड करते हैं हम लोग। Doubling of chromosome before zygote formation, zygote formation होने से पहले हमारे जो क्रोमोसोम्स हैं वो डबल हो जाते हैं। Halving the halving of chromosomes during gamete formation, half हो जाते हैं क्रोमोसोम्स के नंबर, ठीक है ना। Doubling of chromosomes during gamete formation, halving of chromosomes after gamete formation. अच्छा क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन भाई? देखो प्रोसेस होता कैसे है, जब भी आपका गैमीट्स बेसिकली फॉर्म होते हैं तो जिनसे जिन सेल से गैमीट्स बनते हैं उन सेल्स को बोलते हैं जर्म सेल्स। क्या बोलते हैं? जर्म सेल्स। तो ये जो जर्म सेल्स होते हैं हमारे, इन जर्म सेल्स के अंदर क्या है, इन जर्म सेल्स के अंदर होता है एक रिडक्शनल डिवीजन, यानी कि जब गैमीट्स बनेंगे, गैमीट का फॉर्मेशन जब होगा तो क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो, जब गैमीट्स बन रहे हैं, जर्म सेल से गैमीट्स का फॉर्मेशन हो रहा है तो क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। क्या हो जाता है? क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। और ये जो हाफ नंबर है, हाफ मेल में भी होगा और हाफ फीमेल में भी होगा। अब ये जब दोनों फ्यूज करेंगे inside the female body, again आपका जो ये हाफ हाफ हुआ था ये दोबारा डबल हो जाएगा, दोबारा फिर से डिप्लॉइड कंडीशन रिस्टोर हो जाएगी। तो करेक्ट चॉइस क्या दिख रही है आपको यहाँ पे? Halving of chromosomes during gamete formation. जब गैमीट बन रहे हैं, गैमीट्स का फॉर्मेशन हो रहा है, उस टाइम पे क्या हो रहा है, हमारे क्रोमोसोम्स का नंबर आधा हो जाता है, हाफ हो जाता है, है ना। बाकी जो ऑप्शंस दिए हुए वहां पे कुछ ना कुछ गड़बड़ की हुई है। आफ्टर, आफ्टर क्यों करना है भाई हाफ हम लोगों को, है ना, और डबल तो डेफिनेटली होगा ही नहीं। तो करेक्ट चॉइस क्या है यहाँ पे? ऑप्शन नंबर बी, राइट। तो चलिए हम लोगों ने, अच्छा अभी एक और क्वेश्चन है हमारे पास। Okay, let's discuss this question also. Which among the following statements are true for unisexual flowers? Okay, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स के लिए करेक्ट है? क्या करेक्ट स्टेटमेंट है भाई, पहले पढ़ते हैं स्टेटमेंट्स को। Okay, starting with the first statement, they possesses both stamen and pistil. देखो ध्यान से इसको हाईलाइट कर लेते हैं, किसके बारे में पूछा हुआ है। इन्होंने पूछा है ट्रू स्टेटमेंट्स किसके बारे में, यूनिसेक्सुअल के बारे में, है ना। तो they possesses both stamen and pistil. क्या यूनिसेक्सुअल के पास दोनों चीजें होंगी, मेल और फीमेल पार्ट? नहीं, तो ये स्टेटमेंट तो हमारा रॉन्ग हो गया। चलिए मूव करते हैं सेकंड स्टेटमेंट की तरफ। दे पोजेसेस आइदर स्टेमन और पिस्टल, या तो मेल पार्ट होगा या फिर फीमेल पार्ट होगा। यस, ये स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पे। यूनिसेक्स इसलिए तो बोला हुआ है, एक ही सेक्स होगा, आइदर मेल और female. They exhibit both self and cross pollination. इनके अंदर क्या हो सकता है, इनके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन भी हो सकता है और इनके अंदर क्रॉस पॉलिनेशन भी हो सकता है। आपको लगता है कि जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स होते हैं उनके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन हो सकता है? बताइए, हो सकता है कि नहीं, नहीं हो सकता है? चलिए, इनके अंदर सेल्फ और क्रॉस जो है हमारे वो दोनों पॉलिनेशंस देखने को मिल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। Unisexual flowers possessing only stamens can not produce fruits. जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स होते हैं हमारे, जिनके अंदर सिर्फ स्टेमिन प्रेजेंट होता है, वो फ्रूट को प्रोड्यूस नहीं कर सकते। बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे ये, है ना। ये भी क्या है हमारे पास, ये चॉइस भी क्या है हमारी, ये चॉइस भी यहाँ पे करेक्ट है, क्योंकि अब देखो फ्रूट जो है वो बनता कहाँ पे है, फ्रूट बनता है हमारी ओवरी से। अगर किसी भी प्लांट के ऊपर, किसी भी फ्लावर के अंदर अगर फीमेल पार्ट है ही नहीं, तो उस फीमेल पार्ट के अंदर क्या होगा, ओवरी नहीं होगी। अगर ओवरी नहीं होगी तो वो फ्रूट कैसे बनाएगी, है ना। तो डेफिनेटली ये क्या है हमारे पास यहाँ पे करेक्ट है। तो कौन सी स्टेटमेंट जो है आपको यहाँ पे ट्रू दिखाई दे रही है? सेकंड आपको यहाँ पे करेक्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, सेकंड इज करेक्ट है यार। ओके, थर्ड करेक्ट है यहाँ पे, थर्ड भी करेक्ट है हमारा, और फोर्थ भी यहाँ पे हमें करेक्ट दिखाई दे रहा है। तो करेक्ट चॉइस क्या हो जाएगी यहाँ पे, option number B is the correct choice, ठीक है ना। तो ये हमारा क्वेश्चन देखो बहुत इजी क्वेश्चन है, बट डिफिकल्ट बनाने का तरीका क्या है कि आप लोगों से, आप लोगों से करवा रहे हैं कि छाटो, इनमें से बताओ कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो इसी के साथ हमने अपने जो टेन क्वेश्चंस थे related to this particular chapter we have completed, ठीक है। आई होप आप लोगों का प्रिपरेशन अच्छे से चल रहा होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ में। Till then take care, bye bye.